So hello friends, welcome to share Bazaar with Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। तो चलिए सबसे पहली खबर से शुरू करते हैं वीडियो जो है जोमैटो के ऊपर। सो फ्रेंड्स, जोमैटो ने अपना 10 मिनट फूड डिलीवरी ऑफरिंग बंद कर दिया है और सीईओ ने ये भी अनाउंस किया है कि 800 जॉब पोस्ट के लिए उन्होंने बेसिकली अनाउंसेस किया है। जो आप मैसिव ले ऑफ्स देख रहे हैं इसी दौर में जो जोमैटो है वो डेफिनेटली ले ऑफ्स नहीं कर रहा है, लेकिन अभी भी और जॉब्स एडअप कर रहा है, which a very which is a very big thing and definitely एक बहुत ही सराहनीय कदम है। लेकिन उससे इंपॉर्टेंट न्यूज़ क्या है, ये 10 मिनट फूड ऑफरिंग। सी अब अगेन हुआ क्या था, जोमैटो ने बोला था कि हम 10 मिनट के अंदर फूड जो है वो डिलीवर करेंगे और उन्होंने कहा था कि ये एक बहुत बड़ा स्ट्रैटेजिक हमारा ये प्लान है बिकॉज इससे हम पूरा बदल देंगे इकोसिस्टम को। बट अब कंपनी ने बाद में इसी को बंद कर दिया है। सो ये बहुत ही बड़ी बात है बिकॉज याद होगा आपको जोमैटो कहा तो ये भी कहा था कि ब्लिंकिट भी यही करेगा। सो <laughs> ऐसी चीज़ें हुई थी। तो अब यहाँ पर देखिए कंपनी ने साफ-साफ क्या कहा है, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है। उन्होंने ये कहा है, Zomato Instant as the business has struggle to grow and faces challenges in the turning profitable. अब मीडिया रिपोर्ट्स ने ये माना है, बट कंपनी ने ज़रूर इस क्लेम्स को डिनाई कर दिया है। बट कंपनी ये कह रही है कि जो बिजनेस है उसको बस वो रीब्रांड कर रहे हैं। बट अगेन ये बात आपको भी पता होनी चाहिए कि अगर कोई कंपनी किसी चीज़ को बंद कर रही है तो वो डेफिनेटली क्यों करती है, जब वो चीज़ चलती नहीं है, राइट? या फिर उससे काफ़ी कुछ दिक्कतें आ रही है तो कंपनी के ऊपर ही वो चीज़ भारी पड़ रही है। इसीलिए दोस्तों जो जोमैटो है उन्होंने ये जो पूरा प्रोसेस है 10 मिनट का उसको बंद कर दिया है। और अब डेफिनेटली जो कंपनी है वो जो नॉर्मल सर्विस देती है वो तो चलेगा ही चलेगा, बट हाँ ये 10 मिनट्स वाला जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। बाकी यही है कि हाँ कंपनी की सीईओ दीपिंदर गोयल की तरफ से साफ-साफ अनाउंस किया गया कि वो 800 जॉब वैकेंसीज देने वाले हैं अक्रॉस 5 रोल्स। वो ये उनके लिंक्डइन पोस्ट के अंदर बताया गया, जिसमें chief of staff to the CEO, journalist, growth manager, product owner और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंजीनियर के लिए उन्होंने कहा है कि अप्लाई कर सकते हैं। तो डेफिनेटली अगर आप वीडियो देख रहे हो और अगर आपको अप्लाई करना है तो आप भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट खबर के ऊपर। सो फ्रेंड्स देखिए, TATA MOTORS के लिए बहुत इंपॉर्टेंट यही न्यूज़ है कि TATA MOTORS ने अपनी जो वॉलेंट्री डीलिस्टिंग है अब उसको कंफर्म कर दिया है और एनवाईएसई से इसकी वॉलेंट्री डीलिस्टिंग अब कंफर्म हो चुकी है। सो, जिनको नहीं पता है ये बात ध्यान रखिएगा, TATA MOTORS का शेयर इंडियन इक्विटी मार्केट्स में तो है ही है, लेकिन अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंजेस नैस्डैक के अंदर भी आपको देखने को मिल जाता है एनवाईएसई के अंदर। तो इसीलिए दोस्तों कंपनी ने ये साफ-साफ कह दिया है कि आफ्टर मंडे यानी जो अपकमिंग मंडे है उससे जो स्टॉक है वो ट्रेड करना चालू नहीं करेगा। There will be no over the counter market trading of the American depository share, जिसे आप एडीआर के नाम से जानते हैं। जो भी इंडियन स्टॉक्स लिस्ट होते हैं वो एडीआर होते हैं। अगर यूएस मार्केट में वो ट्रेड हो रहे हैं या फिर कई भी मार्केट में ट्रेड हो रहे हैं, सॉरी यूएस मार्केट में अगर ट्रेड हो रहे हैं तो सो उनको एडीआर बोलते हैं, American depository shares basically. So ये दोस्तों जो शेयर्स है वो आपको यहाँ पर हटते हुए देखने को मिल जाएंगे एडीएसएस के तौर जो होता है। सो ओवरऑल हाँ ये कह सकते हैं कोई दिक्कत वाली खबर नहीं है, बिकॉज आप सो आप लोग सोच सकते हैं कि क्या ये ख़राब खबर है या फिर इस इस खबर से कह सकते हैं कंपनी की मार्केट कैप में कोई चेंज आएगा। तो बेसिकली ऐसा कोई चेंज आता नहीं है खास। डी लिस्टिंग कंपनी क्यों कर रही है उसके पीछे का भी कंपनी ने रीज़न बताया था कि काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देनी पड़ती है हर एक एक्सचेंज को, कोई भी अगर न्यूज़ निकल के आती है या फिर कोई भी अगर छोटा सा भी अपडेट होता है। और अमेरिका में ये भी कहा गया था कि कुछ ज़्यादा ही प्रोसेसेस होती है जिससे कंपनी अब भी सोच रही है कि आगे अगर देखेंगे तो देखेंगे, बट अभी के लिए तो डेफिनेटली वो डी लिस्टिंग का रुख अपना रहे हैं। अगेन ये कोई खास नेगेटिव खबर नहीं है, इसीलिए अगर आप देखेंगे तो आज स्टॉक जो था वो गेन कर गया, बढ़ गया, राइट। उसके पीछे क्योंकि कोई इससे खास नेगेटिव खबर नहीं होती है ये कि डीलिस्टिंग अगर आप एन वाई सी से करवा देते हैं तो, तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। दूसरी दोस्तों जो इंपॉर्टेंट बात है वो यही है कि कल TATA MOTORS के तीसरी तिमाही के क्यू थ्री के नतीजे निकल के आएंगे और माना ये जा रहा है कि कंपनी का लॉस जो है वो काफ़ी कम हो सकता है। अब नंबर्स जो है वो डेफिनेटली ये है कि कंपनी अभी भी लॉस में रहने के ज़्यादातर चांसेस है, लेकिन जो कंपनी है वो अपना जो पीएटी है या फिर कहें जो कंपनी का लॉस है बेसिकली वो काफ़ी कम होगा due to an improved mix at JLR and softening input cost. इसके कारण दोस्तों जो कंपनी का बिजनेस है वो डेफिनेटली बढ़िया करने की पूरी पूरी एक्सपेक्टेशंस है। आज जिस प्रकार से नंबर्स निकल के आए मारुति के वो भी बहुत ज़्यादा इंकरेजिंग थे और इसीलिए यहाँ पर माना जा रहा है कि TATA MOTORS भी कल नंबर्स जो है वो अच्छे पेश कर सकती है। तो ये बहुत बढ़िया खबर है। मोस्टली मुझे लगता है कि देखिए आज की तेज़ी के पीछे का रीज़न भी यही था कि कंपनी के नंबर्स अच्छे आ सकते हैं या फिर कहूँ बाज़ार के अनुमान के हिसाब से कुछ ज़्यादा ख़राब नतीजा आने की चांसेस नहीं है। अब मैं अगर एच डी एफ सी की बात करता हूँ तो देखिए एच डी एफ सी ये मानता है कि करीबन 16.6% कंपनी का सालाना रेवेन्यू ग्रो कर सकता है 5.8% क्वार्टर क्वार्टर, और ये मानते हैं कि कंपनी प्रॉफिट देगी 267 करोड़ का। जैसे दूसरी ब्रोकरेजेस है वो कह रही है कि कंपनी जो है वो 30 करोड़ के आसपास का नुकसान दे सकती है। तो इसके आसपास ही नंबर्स रहने वाले हैं, ज़्यादा कुछ खास दिक्कत नहीं रहेगी। बट हाँ, अगर कंपनी कल प्रॉफिटेबिलिटी पेश कर देती है तो I think it's a very big positive for Tata Motors, Tata Motors share holders जो डेफिनेटली कब से सोच रहे हैं कि कंपनी कब अपना मुनाफा पेश करेगी। तो बिल्कुल कल के नंबर्स बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अब दोस्तों बात करते हैं CANARA Bank के ऊपर। तो दोस्तों CANARA Bank के नंबर्स निकल के आए थे एंड नंबर्स तो अनडाउटेडली बहुत ही शानदार रहे। जिनको नहीं पता है, कंपनी ने करीबन 2800 करोड़ का रेवेन्यू पोस्ट किया है, ऑलमोस्ट 29 करोड़, 2900 करोड़ का हम कह सकते हैं, जो पहले 1500 करोड़ का था मात्र। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है, क्योंकि और अपडेट्स निकल के आए हैं, उसके मुताबिक जो ग्लोबल बिजनेस है कंपनी का वो करीबन 13.63% पे से बढ़ गया है और करीबन 20 लाख करोड़ का माइलस्टोन पार कर लिया है। यानी कंपनी ने जो ग्लोबल बिजनेसेस को मिलाकर 20 लाख करोड़ तक का बिजनेस जो है वो कर लिया है and it's a very big milestone for company. Operating company का प्रॉफिट 6952 करोड़ पे रहा, 19 से 20 परसेंट के आसपास की बढ़त। सो आई थिंक नंबर्स बहुत ही फैंटास्टिक निकल के आए। ज़रूर बहुत कुछ खास रिएक्शन नहीं था, बट अगेन आई थिंक जो बैंक्स अब नंबर्स पेश कर रहे हैं, भली वो पीएसयू हो, भली वो प्राइवेट सेक्टर हो। प्राइवेट सेक्टर में आपने दो रिजल्ट्स देखे हैं, ICICI, H D F C, H D F C and जो अभी नंबर्स निकल के आए थे एक्सिस बैंक के। आई थिंक जिस प्रकार के नंबर्स पेश कर रही है सारी बैंक्स, जे एंड के बैंक एक आ, कह सकते हैं स्टॉक इतना कुछ खास प्राइस पे मिलता नहीं है, लेकिन जिस तरह से स्टॉक ने अभी प्रदर्शन किया है, प्लस अब जो नंबर्स पेश करे हैं, आई थिंक इट्स मैसिव. और आई थिंक अब बैंक्स में जिस प्रकार का मूव आया भी है हाल फिलहाल के अंदर, आई थिंक वो यही दिखाता है कि डेफिनेटली अब स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, एन आई एस काफ़ी बढ़िया कर रहे हैं। सो आई थिंक बैंक्स के अंदर भी आपको रुझान रखना चाहिए और ये बहुत बढ़िया पॉजिटिव है हमारे पूरे इंडियन इक्विटी मार्केट्स के लिए, और स्पेशली बैंकिंग सेक्टर तो या जो मैंने कहा बढ़िया बहुत ज़्यादा कर ही रहा है। सो फ्रेंड्स, ये तो आपको पता ही है कि पर्सिस्टेंट सिस्टम के द्वारा dividend का अनाउंसमेंट किया गया था करीबन ट्वेंटी एट रुपीज़ पर शेयर का। और ये बात आप ध्यान रखिएगा, जो इसकी एक्स डेट है वो भी बिल्कुल नज़दीक आ चुकी है, बिकॉज कंपनी जो है वो डेफिनेटली देखिए जिस प्रकार से dividend लगातार देती आ रही है वो अपने आप में बढ़िया है, बट ये जो dividend है ये भी अपने आप में बहुत ही बढ़िया है। और 27 जनवरी जो है दोस्तों इसकी रिकॉर्ड डेट है, यानी कल 25 जनवरी इसकी एक्स डेट होने वाली है, बिकॉज 26 को हमारे मार्केट्स जो है वो बंद है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कल जो स्टॉक है वो एक्स dividend आपको ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। सो कल ट्वेंटी एट रुपीज़ का जो dividend है वो बेसिकली एक्स dividend हो जाएगा, क्योंकि कल 25 जनवरी है और 27 जनवरी इसकी रिकॉर्ड डेट है, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। तो कल Persistent System ex dividend basically trade करने वाला है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं आखिरी खबर के ऊपर। नाम है कंपनी का सर्वोटेक पावर सिस्टम्स लिमिटेड। और दोस्तों कंपनी के द्वारा अनाउंस किया गया है कि कंपनी जो है वो STOCK SPLIT देगी वन इस टू फाइव के रेशियो का। अब ये इंपॉर्टेंट बात है कि देखिए कंपनी के नंबर्स भी काफ़ी बढ़िया निकल के आए एंड अब जो है वो कंपनी भी यहाँ पर इंटरिम dividend के साथ साथ जो है STOCK SPLIT करने वाली है, और जिसमें सब डिवीजन होगा one equity share of a face value of rupees ten each into five equity shares. तो ये बात ध्यान रखिएगा, हर एक शेयर पे आपको पाँच और शेयर, आ, हर आपका एक शेयर जो है वो पाँच शेयर में तब्दील हो जाएगा। तो ये बात इंपॉर्टेंट है कि सर्वोटेक पावर के द्वारा भी अनाउंस कर दिया गया है। रिकॉर्ड डेट जो है वो तीन फरवरी रखी गई है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends watching this video.